हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University में हूं प्रकाश। तो पटना हाई कोर्ट में असिस्टेंट के पोस्ट में वैकेंसी रिलीज की गई है। डिटेल में बात करते हैं अप्लाई करने की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न कैसा रहता है, सिलेबस क्या रहता है, साथ ही साथ बात करेंगे सिलेक्शन के बाद यहाँ आपकी इन हैंड सैलरी कितनी रहती है। तो देखिए, पटना हाईकोर्ट में टोटल 550 असिस्टेंट के पोस्ट में वैकेंसी निकली हुई है। ग्रुप बी पोस्ट रहती है। इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। अप्लाई करने की डेट सिक्स फरवरी से स्टार्ट होगी। सिक्स फरवरी से लेकर सेवन्थ मार्च के बीच आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस यहाँ थोड़ा ज़्यादा है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो general, BC, E E B C and E W S category के लिए one thousand rupees application fee इन्होंने रखा है। And S C, S T and O H candidates के लिए एप्लीकेशन फीस फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। जॉब एप्लीकेशन की बात करें तो पटना हाई कोर्ट की जॉब है, तो पटना बिहार में आपकी पोस्टिंग रहेगी। लेकिन यहाँ ये जो वैकेंसी निकली हुई है इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों ही अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। और जब आप अप्लाई करोगे, अगर आप दूसरे स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, बिहार के अलावा किसी दूसरे स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, तो आप जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हो। एज की बात करें तो अप्लाई करने की मिनिमम एज 18 ईयर्स है एंड मैक्सिमम 37 ईयर्स है। लेकिन अगर आप कैटेगरी में आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। बीसी एंड ईबीसी कैंडिडेट्स के लिए थ्री ईयर्स का रिलैक्सेशन है एंड एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए फाइव ईयर्स का रिलैक्सेशन है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है। अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ है तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। ग्रेजुएशन की कट ऑफ डेट इन्होंने मेंशन की हुई है फर्स्ट जनवरी 2023 के पहले तक आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, तो ही आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया इन्होंने रखी हुई है, यहाँ डिप्लोमा, अगर आपने सिक्स मंथ्स का कंप्यूटर एप्लीकेशन के ऊपर कोई कोर्स किया हुआ है, उसकी आपके पास डिप्लोमा या फिर कोई सर्टिफिकेट होनी चाहिए, तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। या फिर जैसे सपोज आपने बीसीए किया हुआ है या फिर आपने बीटेक वगैरह किया हुआ है जिसमें आप जिसमें आपने कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है, तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। सैलरी की बात करते हैं तो सिलेक्शन के बाद आपकी लेवल सेवन की पे स्केल रहती है, यानी कि आपकी बेसिक पे 44,900 रहेगी एंड बाकी डीए एचआरए वगैरह कैलकुलेट करने के बाद आपकी मंथली इन हैंड सैलरी 60 से 65,000 के बीच रहेगी। तो इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ आप देख सकते हो। देखिए, इससे पहले जो रिक्रूटमेंट हुई थी पटना हाई कोर्ट में असिस्टेंट के पोस्ट में, ये 2016 में हुई थी, तो बहुत साल बाद ये वैकेंसी देखने को मिल रही है। लेकिन इस बार अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिल रही है, 550 पोस्ट में वैकेंसी निकली हुई है। सैलरी बहुत अच्छी आपको मिलने वाली है। अगर यहाँ एग्जाम पैटर्न की बात करें, सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, तो सबसे पहले आपको प्रीलिम्स देना होगा, उसके बाद आपको मेंस देना होगा। मेंस क्लियर करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। एंड पिछली बार जो एग्जाम हुई थी वो ओ एम आर बेस्ड हुई थी, लेकिन इस बार एक्सपेक्टेड है कि जो एग्जाम होगी ये ऑनलाइन रहेगी, तो उसके लिए आप रेडी रहना। And English, GK, maths and Hindi, इन चार सेक्शन से क्वेश्चंस पूछे गए थे पिछली बार जो प्रीलिम्स हुआ था उसमें इंग्लिश से थर्टी क्वेश्चन पूछे गए थे, जीके से लगभग थर्टी क्वेश्चन पूछे गए थे, मैथ्स से ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे गए थे एंड हिंदी से ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी कि टोटल हंड्रेड क्वेश्चन पूछे गए थे प्रीलिम्स में। तो इसकी तैयारी बहुत अच्छे से करना क्योंकि बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिली हुई है और पोस्टिंग आपकी हमेशा पटना में रहेगी, तो ये बहुत अच्छी एक जॉब बहुत अच्छी आपको मिल रही है। हाई कोर्ट में आपकी पोस्टिंग रहेगी और साथ ही साथ पटना शहर में आप रहोगे। तो अगर आप दूसरे स्टेट से भी हो तो भी आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी निकली हुई है यहाँ पे, तो अप्लाई ज़रूर करना। और यहाँ आप इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन देख सकते हो, बहुत जल्द इसकी डिटेल नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलेगी। इसके रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी रहती है, कुछ कंफ्यूजन रहता है, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.